प्रिय साथियों, नमस्कार। आइए इस वीडियो में हम देखते हैं कि 16 बिंदु वाली रिपोर्ट कैसे तैयार की जाती है। पीठासीन अधिकारी द्वारा मतदान केंद्र के माइक्रो ऑब्जर्वर व निर्वाचन क्षेत्र पर्यवेक्षक या रिटर्निंग ऑफिसर को प्रस्तुत की जाने वाली अतिरिक्त जानकारी का यह प्रपत्र है। इसमें कुल मिलाकर 16 पॉइंट होते हैं। इसको सावधानी से भरने की आवश्यकता है। आप देख लीजिए कि इसको हम कैसे बिंदुवार कंप्लीट करते हैं। सबसे पहले है मतदान केंद्र क्रमांक। जिस मतदान केंद्र पर आपकी निर्वाचन कार्य के लिए ड्यूटी लगी है उसका उल्लेख करना है। यहाँ हमने लिखा है उनचास बोकराटा। इसी पैटर्न पर आप लिख दीजिए। सीपीएफ की नियुक्ति हुई हाँ या नहीं, तो सामान्यतः इसका उत्तर नहीं आता है। यदि आपके केंद्र पर नियुक्ति हुई है तो हाँ लिखेंगे, अन्यथा नहीं आता है। ध्यान रखिए कि जो पुलिसकर्मी आपके साथ है वह सीपीएफ का जवान नहीं है, केवल उसी के आधार पर हाँ नहीं लिखना है। सीपीएफ अलग व्यवस्था होती है। माइक्रो ऑब्जर्वर की नियुक्ति यदि हुई है तो हाँ लिखिए और नहीं हुई तो नहीं लिखिए। कौन होते हैं माइक्रो ऑब्जर्वर? आपके साथ ही निर्वाचन के एक दिन पहले यानी 16 नवंबर को मतदान सामग्री प्राप्ति केंद्र से आपके मतदान केंद्र पर जाएंगे। यदि आपके मतदान केंद्र पर माइक्रो ऑब्जर्वर की नियुक्ति हुई है तो आपके साथ रहेंगे, आपको पता चल जाएगा, आप हाँ लिख देंगे। और यदि वे आपके साथ नहीं जाते हैं तो यहाँ पर नहीं लिखेंगे, यानी आपके मतदान केंद्र पर माइक्रो ऑब्जर्वर नहीं है। माइक्रो ऑब्जर्वर यदि नियुक्त होते हैं तो दिन भर मतदान केंद्र पर रहेंगे और वो निर्वाचन की आपके द्वारा संपन्न की जा रही प्रक्रियाओं पर ध्यान रखेंगे। वीडियो कैमरा व्यवस्था यदि होती है तो हाँ लिखेंगे, अन्यथा नहीं लिखेंगे। कुल मतदाता, ये जो आपको निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति प्राप्त होगी उस पर संख्या लिखी रहेगी, वो आप लिख दीजिए। जैसे यहाँ पर हमने 736 लिखा है उदाहरण के तौर पर। कुल डाले गए मत जब आपका मतदान संपन्न हो जाएगा सायं छः बजे या अंतिम मतदाता के मतदान करने पर, तो उस समय आपके मतदाता रजिस्टर और कंट्रोल यूनिट की जो संख्या है उसके आधार पर कुल डाले गए मत आपको लिखना है। ध्यान रखिए कि यहाँ पर जो संख्या आएगी वह कंट्रोल यूनिट में डाले गए मतों की संख्या आएगी। 596 हमने यहाँ पर उदाहरण के तौर पर आपको बताए हैं, यही संख्या नहीं लिख देना है, बल्कि 17 नवंबर को जो संख्या आपके मतदान केंद्र पर कंट्रोल यूनिट मतदान की समाप्ति के समय बताएगी उसी को लिखना है। मतों का प्रतिशत उदाहरण के तौर पर हमने जो कुल डाले गए मत बताए हैं उसके आधार पर अस्सी दशमलव नौ सात प्रतिशत आया है।
आप अपने यहाँ पर प्रतिशत निकाल कर लिखेंगे। प्रतिशत निकालने के लिए अगर आपको तरीका ज्ञात नहीं है तो इसका तरीका ये होता है कि कुल डाले गए मत के आगे आप दो शून्य और लगा लीजिए। जैसे पाँच नौ छः है यहाँ लिखा हुआ है, दो शून्य और लगा दीजिए तो ये उनसाठ हज़ार छः सौ हो गया। इसमें आप सात सौ छत्तीस का यानी कुल मतदाता का भाग दे दीजिए तो इस सरल तरीके से भी आप अस्सी दशमलव नौ सात प्रतिशत यानी प्रतिशत निकाल लेंगे। और परसेंटेज निकालने का तरीका आपको पहले से पता है तो उसी तरीके से निकालिए। लेकिन ये सब वास्तविक आंकड़े होने चाहिए, ये कल्पित आंकड़े केवल आपको समझाने के लिए बताए जा रहे हैं। कुल उम्मीदवारों की संख्या यहाँ पर छः लिखी है। बहुत सावधानी से आप यहाँ पर एक बात सुन लीजिए, यहाँ पर केवल उम्मीदवारों की संख्या लिखना है, नोटा की संख्या इसमें नहीं जोड़ना है। यानी जो वास्तव में चुनाव लड़ने वाले कैंडिडेट हैं उसी की संख्या आपको यहाँ पर लिखना है, नोटा को छोड़ देना है। मान लीजिए कि नोटा सहित सात हो रहे हैं तो कुल उम्मीदवारों की संख्या छः रहेगी, क्योंकि नोटा चुनाव नहीं लड़ रहा है, चुनाव उम्मीदवार लड़ते हैं। तो यहाँ पर अपने को लिखना होगा जीरो सिक्स। अभिकर्ताओं द्वारा प्रतिनिधि उम्मीदवारों की संख्या, यहाँ पर हमें वह संख्या लिखना है कि कितने कैंडिडेट्स ने आपके यहाँ पर पोलिंग एजेंट भेजे हैं। चूँकि यहाँ उदाहरण में छः कैंडिडेट हैं तो हमने एक आदर्श स्थिति मान ली कि प्रत्येक कैंडिडेट ने अपना अभिकर्ता भेजा होगा, इसलिए हमने यहाँ पर छः लिखा है। मान लीजिए आपके यहाँ कैंडिडेट छः हैं लेकिन तीन ही एजेंट आते हैं, तो यहाँ पर यानी नौवें पॉइंट में आपकी संख्या आएगी ज़ीरो थ्री। ध्यान रखिएगा, जितने एजेंट आते हैं उतनी संख्या हमें नौवें पॉइंट में लिखना है। दसवां पॉइंट देखिए, मतदाता जिन्होंने ईपीआईसी यानी ईपिक के अलावा अन्य दस्तावेजों द्वारा मतदान किया है, यह संख्या आपको मतदाता रजिस्टर से ज्ञात होती है, आप उसके आधार पर लिख लीजिए। यहाँ हमने उदाहरण में पचपन बताया है। जैसा कि आप जानते हैं कि ईपिक के आधार पर मतदाता सहजता से वोट डाल देता है। अगर मतदाता के पास ईपिक नहीं है तो भारत निर्वाचन आयोग ने 17 नवंबर 2023 के चुनाव के लिए 12 वैकल्पिक दस्तावेज पहचान के लिए मान्य किए हैं। तो उनमें से जिन दस्तावेजों का उपयोग मतदाताओं के द्वारा किया गया वह संख्या हमें यहाँ पर लिखना है। आप प्रयास कीजिए, यदि आप पीठासीन अधिकारी हैं तो आप पहले से बता दीजिए मतदान अधिकारी क्रमांक दो को कि वह हर पेज का हिसाब रखते हुए चले कि प्रत्येक पेज पर नॉन इपिक वोटर्स कितने हैं, ताकि मतदान संपन्न होने पर एकदम से उनके पास आंकड़े मिल सके। और हाँ, इसको टेली अवश्य कर लीजिए क्योंकि इस आंकड़े की जांच होती है। बहुत सावधानी से लिखिए। कृपया निवेदन है आपसे कि इस आंकड़े को मनगढ़ंत मत लिखिए, अच्छे से चेक करके लिखिए कि ईपिक के अलावा आधार कार्ड या अन्य किसी दस्तावेज से अपनी पहचान सुनिश्चित करवाकर मतदान करने वाले मतदाता कितने हैं। नकली मतदान अभिकर्ताओं के सामने किया गया, हाँ या नहीं? साथियों, नकली मतदान का मतलब है मॉक पोल। यदि आपके मतदान केंद्र पर अभ्यर्थी के अभिकर्ता उपस्थित हुए हैं तो इसका उत्तर होगा हाँ, और यदि उपस्थित नहीं हुए हैं तो इसका उत्तर होगा नहीं। आप प्रयास कीजिए कि आप मतदान अभिकर्ताओं की उपस्थिति को सुनिश्चित कर सकें। इसके लिए जब 16 नवंबर को यानी मतदान के एक दिन पहले मतदान केंद्र पर आप पहुँचें तो बीएलओ आदि की सहायता से आप प्रयास कीजिए पता लगाने का कि आपके मतदान केंद्र पर मतदान अभिकर्ता कौन है। यदि उनके मोबाइल नंबर मिल जाए तो उनसे संपर्क करने की कोशिश कीजिए और उन्हें बताइए कि आप सुबह साढ़े पाँच बजे से पहले ही मतदान केंद्र पर आ जाइए ताकि साढ़े पाँच बजे आपकी उपस्थिति में हम नकली मतदान या मॉक पोल कर सकें। यदि ग्यारहवें का उत्तर हाँ आता है तो बहुत ही अच्छी बात रहेगी, लेकिन आवश्यक नहीं है। मनगढ़ंत हाँ नहीं लिखना है। यदि अभिकर्ता नहीं आए हैं तो नहीं लिखना है, इस बात को ध्यान रखिए। बारहवें पॉइंट का उत्तर सदैव हाँ ही होगा। नकली मतदान क्लियर किया गया हाँ अथवा नहीं, इसका उत्तर हाँ ही होना चाहिए। बहुत सावधानी रखिए कि जैसे ही मॉक पोल कंप्लीट हो, मॉक पोल का रिजल्ट एजेंट्स को बता दिया जाए, वीवीपैट की पर्चियाँ निकाल कर उसको भी गिन लिया जाए और जब सब चीज़ें समान हो जाए और सारे एजेंट्स कहे कि हाँ बहुत अच्छे से आपने मॉक पोल किया, अब हमको कोई डाउट नहीं है, उसके बाद आपको कंट्रोल यूनिट से मॉक पोल के डेटा को क्लियर करना है, यह अनिवार्य है। और यहाँ बारहवें पॉइंट में आपका उत्तर हाँ ही आना चाहिए। क्या मशीन को उपयुक्त प्रकार से बंद एवं मुहरबंद किया गया? तेरहवां पॉइंट, इसका उत्तर भी हाँ ही रहेगा, हाँ। क्या सत्रह सी मत अभिकर्ताओं को उनके दस्तखत लेने के बाद दिया गया है? इसका उत्तर भी हाँ होना चाहिए यदि आपके मतदान केंद्र पर एजेंट नियुक्त हैं। सत्रह सी मतलब मतपत्र लेखा, मतपत्र लेखा आपको एजेंट्स को देना ही होगा, तो उत्तर होगा हाँ। पंद्रहवें पॉइंट में एक प्रिंटिंग मिस्टेक है, हो सकता है आपके पास भी प्रिंटिंग मिस्टेक वाला ही यह फॉर्मेट पहुंचे। उसमें लिखा हुआ है ऐसे मतदाताओं की संख्या जिन्होंने पाँच बजे के बाद टोकन प्राप्त कर मतदान किया, तो यहाँ पाँच बजे की बजाय छः बजे होना चाहिए। अगर आपको पाँच बजे वाला ही फॉर्मेट मिलता है तो अपने हाथ से आप छः कर लीजिए, जैसे इस वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है।
यहाँ पर संख्या स्थिति पर निर्भर होगी। यदि छः बजे आपके पास अब कोई मतदाता शेष नहीं बचा और सारे मतदाता जो मतदान कर सकते थे उन्होंने मतदान कर दिया, आपके मतदान केंद्र के बाहर कोई भी प्रतीक्षारत नहीं है तो यहाँ पर निरंक आएगा। लेकिन मान लीजिए कि छः बजे आपके मतदान केंद्र पर मतदाताओं की लाइन लगी हुई है तो आपको यह देखना होगा कि कितने मतदाता हैं, उनको टोकन बांटना होगा। सरल भाषा में टोकन का मतलब होता है पर्ची। जैसे मान लीजिए कि छः बजे आपके मतदान केंद्र पर अभी बीस मतदाता और मतदान करने के लिए शेष हैं तो आप कागज़ की पर्चियों पर एक से लगाकर बीस तक के नंबर आप लिख लेंगे और जो सबसे लास्ट में लाइन में खड़े हुए मतदाता होंगे उनको एक नंबर की पर्ची देंगे और लास्ट से फिर एक दो तीन चार करते हुए बांटते हुए आएंगे और जो बिल्कुल अभी मतदान करने की स्थिति में है उसको बीसवें क्रम की पर्ची देंगे। आप पहले से पर्ची कुछ काट कर अपने पास रख लीजिए अपने मतदान केंद्र की स्थिति को देखते हुए। अगर पर्ची बांटकर आपने मतदान करवाया है तो वह संख्या लिखना है, अन्यथा निरंक यहाँ पर आएगा। क्या मतदान के समय कोई महत्वपूर्ण घटना हुई? हाँ, नहीं। सामान्यतः कोई महत्वपूर्ण और विशेष घटना घटित नहीं होती है, इसलिए आप इसको नहीं लिख देंगे। लेकिन कोई विशेष घटना होती है, जैसे ईवीएम खराब हो गई, उसको बदलना पड़ा आदि आदि, तो यदि ऐसी घटना हुई है तो हाँ लिखेंगे, वरना यहाँ पर नहीं ही उत्तर आएगा। तो इस प्रकार से आपने देखा कि इस 16 पॉइंट वाली रिपोर्ट को तैयार करने में भी कुछ गड़बड़ हो सकती है, कुछ चूक हो सकती है, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद अब प्रत्येक स्थिति स्पष्ट हो गई और आपको इसे तैयार करने में सहायता प्राप्त होगी। इलेक्शन ट्रेनिंग से संबंधित ऐसे ही वीडियोस यदि आप और प्राप्त करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी रिक्वायरमेंट बताइए। मुझे यह बात आप तक पहुंचाने का अवसर देने के लिए चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।